असलाम अलेकुम, topic, collecting things, class 5 One of the reasons, एक वजा, why stem collecting? टिक्टे जमा करना क्यों? वास सो पॉपुलर इतना मशूर था इस विकास है, क्योंके stems, टिक्टे वर इसीली उप्टेंड असानी से हासल की जा सकती थी One of the reasons, why stem collecting was so popular is because stamps were easily obtained टिक्टे जमा करने कि इतने मकबूल होने की एक बचा ये है कि टिक्टो को हसिल करना असान था most people बहुत से लोग had friends, दोस्त रखते थे in distant places, दूर दराज जगों पर में who wrote letters जोने खत लिखते थे to them, उन्हें one of the reasons why stamp collecting was so popular is because stamps were easily obtained most people had friends in distant places who wrote letters to them टिक्टी जमा करने के इतने मकबूल होने की एक बचा ये है कि टिक्टो को हासिल करना असान था जएदा तर लोग जएदा लोगों के दूर दराज जबोंपर दोस्त थे जो इन्हें खत लिखते थे quite often children became interested quite often अक्सर children बचे became interested interested दिल्चस्पी लेने लगते हैं इन राइटिंग लिखने में to a pen friend एक कलमी दोस को a person एक शक्स whom जिसको they had never met जिससे वो कभी नहीं मिले हैं and who lived in a foreign country और जो एक दूर बाहर के या गैर मुलक में रहता है most people had friends in distant places who wrote letters to them बहुत से लोग दूर्दराज के लागों में दोस रखते हैं जो उन्हें खत लिखते हैं quite often children became interested in writing to a pen friend अक्सर बचे किसी कलमी दोस को खत लिखने में दिल्चस्पी लेने लगते हैं a person एक ऐसा फर्थ whom they had never met जिसको वो कभी नहीं मिले हैं and who lived in a foreign country और जो एक गयर मुलक या बाहर के मुलक में रहता है when and in world जब एक लफावा with a colorful stamp एक रंगीन सी टिकेट वाला एक रंगीन सी टिकेट के साथ arrives कहुंचता है in the post dark में you might say आप यह कीरन कहेंगे तो मुमकिन है आप कहेंगे जब एक रंगीन सी टिकेट वाला लफावा डाव में पहुंचता है तो मुमकिन है आप कहेंगे what a lovely stamp कितनी प्यारी टिकेट है it's a pity to throw it away pity होता है रहम तर्स यहां पर आजाएगा अफसोस अब यह एक अफसोसनाग बात है इस टिकेट को फैंग देना जो इतनी खूबसूरत है what a lovely stamp कितनी प्यारी टिकेट है it's a pity to throw it away इसको कहीं फैंग देना इसको फैंग देना एक अफसोसनाग बात है that stamp then becomes the first in your collection that stamp वो stamp वो टिकेट then तब ही becomes बन जाती है the first पहली in your collection आपके मजमुए में तब ही ये टिकेट आपके मजमुए की पहले टिकेट बन जाती है it is it is a start of a new and interesting hobby it is a start ये एक अगास है of a new एक नए का and an interesting hobby और एक दिल्चस्ट मश्कले का ये एक नए और दिल्चस्ट मश्कले का अगास है there are many ways of keeping a collection एक मजमुए रखने के एक मजमुए रखने के कई तरीके है stems may be put into an album stem टिक्टों को album में लगाया जा सकता है टिक्टें जो हैं album में लगाई जा सकती है stones, पत्थर और bottles या बोतलों को will have to be kept in cabinets or in boxes पत्थर या बोतलों को album या डिबों में रखना पड़ेगा and or flowers can be pressed and pasted into a scrapbook और फूलों को तेह किया जा सकता है और तराशों की किताब में लगाया जा सकता है फूलों को या तो तेह लगाया जा सकता है या फिर उस scrapbook में उस तराशों की किताब में लगाया जा सकता है There are many ways of keeping a collection एक मजमुए रखने के काफी तरीके हैं कई तरीके हैं Stems may be put into an album Stems, Tiktos को Tiktos, Tiktos, Album में लगाया सकते हैं Stones or Bottles Will have to be kept in cabinets Or in boxes Puther या बोतलों को अलमारियों या डबो में रखना पड़ेगा And Ports can be pressed and pasted Into a scrapbook और फूलों को तैर किया जा सकता है और तराशों की किताब में लगाया जा सकता है Words meaning Popular, मकबूल, मशूर, Obtained, हासिल किया Distant, दूरदराज, Colorful, रंगीन, Pity अफसोस Interesting, दिल्चस्प, Pressed, तैकिया, Pasted लगाया इसके साथ question number 3 है What are some of the things you will need in order to start a collection of floors What are some of the things कौन सी चीज़े हैं क्या चीज़े हैं कुछ चीज़े हैं You will need जिनकी आपको जरूरत होगी In order to To start a collection of floors फूलों का मजमुआं शूरू करने के लिए क्या चीज़े हैं वो कुछ ऐसी चीज़े कौन सी हैं जिनकी आपको एक मजमुए को शूरू करने के लिए जिनकी आपको जरूरत पढ़ेगी Answer है I will need a notebook मुझे एक notebook की जरूरत होगी A pencil एक pencil की An album Scrap book एक तरश्चो की कताब की एक album की Two pieces of hardboard and clean newspaper Hardboard के 2 pieces और एक साफ सुत्रा अखबार What are some of the things you will need in order to start a collection of floors फूलों का मजमुआं शूरू करने के लिए कौन सी जरूरत आपको पढ़ेगी Answer इसका होगा कि मुझे एक notebook एक pencil एक album या scrapbook hardboard के 2 pieces 2 टुकरे और एक साफ सुत्रा अखबार चाहिए होगा Diary है Reading Learn Question No.3 जो है उसे learn भी करना है और write भी करना है